हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे प्रश्न नंबर जो है पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह से लेकर के जो कि आपके जितने भी प्रश्न होंगे उनका जो है सोल्यूशन इस वीडियो में किया जाएगा। तो अभी तक जो है कि इस इस वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं सभी वीडियो को प्रत्येक दिन का। तो प्रश्न नंबर आपका जो है कि पंद्रह तक तो सोल्यूशन करा दिया गया है। आज हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर सोलह से। यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो प्रश्न नंबर सोलह आपका है क्या, देखिए कहता है कि एक रेडियो को दो हज़ार सात सौ पचास रुपये में बेचा गया है, तो विक्रय मूल्य यानी कि एसपी इसका कितना है, दो हज़ार सात सौ पचास रुपया। ठीक है, अब इसके बाद कहता है कि दस परसेंटेज का लाभ, जो प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट कितने का होता है, दस परसेंटेज का। तो यदि कहता है का लाभ होता है वह कितने रुपए में बेचे कि उसे पंद्रह परसेंटेज का लाभ हो, तो आपसे पूछा है कि आखिर में वह जो है कि कितने रुपए में दोबारा बेचेगा कि उसको पंद्रह परसेंटेज का जो है कि लाभ होना चाहिए, जो कि इस समय दस परसेंटेज का हो रहा है और अगली बार पंद्रह परसेंटेज का होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले हमको इससे निकालना है क्या, हम लोगों को सीपी निकालना है यानी कि क्रय मूल्य। आखिर में वह जो वस्तु को खरीदा है, खरीदा है कितने में, इसके बाद बेचता कितने में है। तो पहले हम लोग को सीपी चाहिए। तो सीपी निकालने के लिए देखिए, यदि आपका एसपी दिया हो और वह जो है कि प्रॉफिट हो रहा हो वो दिया हो, तो एक्सपी यानी कि जो है एसपी है ना, तो एसपी यदि एक्स हो और प्रॉफिट वाई परसेंटेज का हो तो फार्मूला आपका है एक्स। तो एक्स की जगह पर कितना है, दो सौ सत्ताईस सौ कितना पचास गुणे सौ होता है। और बाटा में आपका सौ और प्लस कितना होता है प्रॉफिट, प्रॉफिट कितने का परसेंटेज का, दस परसेंटेज का, तो यह दस यानी कि यह हो जाए कितना एक सौ कितना हो जाएगा दस, तो इससे ये क्या होगा कट जाएगा, तो आपका हो जाएगा सीपी आपका हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा सत्ताईस पाँच जीरो जीरो, ठीक है, यानी कि सत्ताईस हज़ार कितना पाँच सौ। इसके बाद क्या कर रहा है, ये बाटा में कितना है ग्यारह, यदि हम लोग इसको डिवाइड कर दें तो कितना होगा, देखिए ग्यारह दूनी के कितना बाईस हो जाएगा, और यहाँ पर ग्यारह दूनी के बाईस हुआ, पाँच पचपन, ग्यारह पच्चीस कितना पचपन हुआ, और जो दो जीरो, यानी कि पच्चीस सौ रुपये का जो दुकानदार है वस्तु को कितने रुपए खरीदा था, पच्चीस सौ रुपये का खरीदा था। तो यदि वह दो हज़ार यानी कि दो हज़ार सात सौ जो है कि पचास रुपये में बेचता है तो दस परसेंटेज का लाभ हो रहा है। इसके बाद यह कहता है कि आखिर में अब कितने रुपए का बेचे कि उसका जो जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट अब कितने रुपए का होना चाहिए, पच्चीस जो है परसेंटेज का होना चाहिए, सॉरी पंद्रह परसेंटेज है, प्रॉफिट कितने का होना चाहिए पंद्रह परसेंटेज का, ठीक है। तो अब निकालना है कार्य कितने में बेचे, तो यानी कि आपको अब एसपी निकालना है, तो एसपी बराबर होता है क्या, सीपी चाहिए, फार्मूला देखिए एसपी के लिए आपका क्या चाहिए यक्स यानी कि सीपी, तो यहाँ पर हो जाएगा सीपी कितना है, देखिए सीपी आपका कितना है पच्चीस सौ और गुणे कहता है कि 100 प्लस वाई यानी कि 100 परसेंटेज इतना है, 100 में जुड़ेगा तो आपका हो जाएगा क्या 115 और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा 100। इससे ये क्या होगा, दोनों कट जाएंगे। इसके बाद क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से हम लोग एस पी बराबर निकालेंगे तो यह हो जाएगा 25 गुणे एक सौ पंद्रह तो इजकल टू हो जाएगा कितना दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर, यानी कि इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया। यानी कि वह जो है कि दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया में यदि वह बेचता है तब आपका जा करके जो है कि कितने परसेंटेज का जो है कि प्रॉफिट होगा, पंद्रह परसेंटेज का। क्लियर हुआ ना? तो ये रहा आपका क्या आंसर रहा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपया, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या है, ये आपका करेक्ट है। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि सत्रह कहता क्या है। प्रश्न नंबर सत्रह आपको दिख रहा होगा। तो प्रश्न नंबर सत्रह कहता क्या है, कहता है कि किसी वस्तु को यदि नौ सौ रुपये में बेचने से किसी व्यक्ति को पच्चीस प्रतिशत की हानि होती है, इस वस्तु को यदि सोलह सौ रुपये में बेचने से कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो आपसे पूछा है कितने प्रतिशत का लाभ होगा, तो प्रतिशत लाभ बताना है, यानी कि प्रतिशत लाभ जब बताना है तो देखिएगा यहाँ पर यदि हम लोग किसी वस्तु को यक्स रुपए में बेचते हैं और उसका जो लॉस होता है यदि वाई परसेंटेज होता है, और यदि जेड रुपए में यदि उसको बेचते हैं तो पता करना होता है कितने प्रतिशत का यदि लाभ होता है, यानी प्रॉफिट आपको यदि निकालना है परसेंटेज में, तो फार्मूला होता है जेड गुणे कोष्टक में सौ माइनस वाई बटा में क्या एक्स माइनस क्या सौ। ठीक है, इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग जो है कि इस तरह से सोल्यूशन करेंगे। तो फार्मूला देखिए दिया है क्या, कहता है कि एसपी जो पहला वस्तु का मूल्य दिया है नौ सौ दिया है ना, नौ सौ रुपये में बेचने से, देखिए नौ सौ रुपये में बेचता है तो आपका एसपी पहला है कितना, नौ सौ रुपया। इसके बाद कहता है कि परसेंटेज यानी कि जो लॉस हो रहा है कितने प्रतिशत का, पच्चीस प्रतिशत का जो है कि हानि हो रही है। इसके बाद कहता है कि यदि उसी को हम लोग यदि सोलह सौ रुपये में बेचते हैं तो प्रतिशत लाभ बताइए, क्या बताना है, प्रतिशत यानी कि प्रॉफिट बताना है, प्रतिशत प्रॉफिट बताना है आपको, यानी कि कितना होगा। ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि प्रतिशत लाभ निकालने के लिए यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे प्रतिशत लाभ बराबर आपका हो जाएगा क्या, कहता है कि जेड, तो जेड का मान कितना है सोलह सौ, यानी कि सोलह सौ गुणे कोष्टक में सौ और माइनस जितनी हानि हो रही है उसको हानि को घटाएंगे, सौ परसेंटेज पच्चीस हो रहा है तो आपको क्या पच्चीस परसेंटेज, सौ पर जो है पच्चीस परसेंटेज पच्चीस होगा। इसके बाद बाटा में कितना हो जाएगा, जितने में वह वस्तु को पहली बार जो है कि बेचा है, कितने में बेचा था नौ सौ रुपये में, अब माइनस क्या कर देंगे सौ, तो यहाँ से आपका हो जाएगा जीरो से जीरो क्या होगा कट जाएगा, तो यह हो जाएगा सौ सॉरी सोलह और गुणे इसको घटाएंगे तो आपको कितना हो जाएगा पचहत्तर हो जाएगा, अब बाटा में कितना नौ, अब माइनस कितना हो जाएगा सौ, यहाँ से कितना हो जाएगा यदि हम लोग तीन से कटाएंगे तो तीन तिली के नौ हो जाएगा और यह हो जाएगा तीन दूनी के छः और तीन पचे कितना पंद्रह, यानी कि यह हो जाएगा सोलह गुणे पच्चीस और माइनस नौ तिरी कितना हो जाएगा सत्ताईस, ये सौ है ना, तो कितना हो जाएगा तीन एकम तीन, यानी कि तीन सौ हो जाएगा। अब बाटा में कितना तीन, गुणा कर दीजिए, सोलह पच्चीस अस्सी को शून्य हासिल आठ हुआ, सोलह दूना के बत्तीस और बत्तीस आठ कितना हो जाएगा चालीस, अब माइनस कितना हो जाएगा तीन सौ, अब बाटा में क्या तीन, यदि घटाते हैं तो मिलता है क्या सौ बाटा में कितना तीन, तो यदि डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा तैंतीस सही एक बाटा में कितना दोस्तों तीन परसेंटेज का हम लोग को लाभ होगा, यानी तैंतीस सही एक बाटा में क्या तीन परसेंटेज क्या होगा लाभ, यानी कि इतना परसेंटेज का हम लोग क्या हो रहा है लाभ हो रहा है। कब, यदि हम लोग वस्तु को सोलह सौ रुपये में बेचते हैं तब, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यानी कि तैंतीस सही एक बटा में तीन परसेंटेज आपका लाभ हो रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह आपसे कहा क्या रहा है। प्रश्न नंबर अठारह कहता है कि विजय ने एक रेडियो को, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा प्रश्न नंबर अठारह, तो चलिए प्रश्न नंबर जो है कि अठारह देखते हैं। कहता है कि विजय ने एक रेडियो विनय को दस परसेंटेज लाभ पर बेचा, विनय ने इसे विमल को बीस परसेंटेज हानि पर बेच दिया तथा विमल ने विनोद को पच्चीस परसेंटेज लाभ पर बेच दिया। तो बताइए कि विनोद ने 2750 इसका मूल्य दिया तो विजय ने रेडियो कितने में खरीदा था। आपको बताना है कि जो विजय है, विजय ने रेडियो कितने में खरीदा था कि विनय जो है उसका दाम जो है कि 2750 रुपया जो है कि दिया है, ठीक है। चलिए तो मान लेते हैं, पहली बार कहता है विजय ना, तो मान लेते हैं कि विजय जो है जो खरीदा है, विजय जो खरीदा था यानी कि सीपी, विजय का जो सीपी है मान लेते हैं कितना रुपया था, सौ रुपया। विजय सीपी जो है कितना है, सौ रुपया है। और जो प्रॉफिट इसका जो हो रहा है, प्रॉफिट यानी कि दस परसेंटेज के लाभ पर क्या करता है, बेचता है। तो विक्रय मूल्य हम लोग निकालेंगे तो इसका यदि विक्रय मूल्य निकालते हैं यानी कि इसका एसपी यदि निकालते हैं तो एसपी के लिए क्या फार्मूला लग गया, यक्स गुणे, यानी कि पैसा कितना था, सौ रुपये में खरीदा था, और कोष्टक में सौ प्लस वाई परसेंटेज यानी जितना लाभ हो रहा है, तो लाभ हो रहा है तो दस में यानी कि इसको जोड़ेंगे तो एक सौ दस होगा, यानी कि यह हो जाएगा एक सौ कितना दस, अब बाटा में कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, इससे ये कट गया, इससे क्या ये, तो ग्यारह दहा में कितना एक सौ दस। यानी कि जब वह सौ रुपये में खरीदा था और वह बेचा है, किसको बेचा है वो देखिए विनय को बेचा है, तो विनय यानी कि विनय का यह जो है कि विक्रय मूल्य, विनय को बेचा है तो विजय का यह विक्रय मूल्य होगा, तब तो विनय का क्रय मूल्य ना, अब तो वह खरीद लिया है तो अब विनय का देखते हैं।
तब तो इसका एसपी यानी कि यह जो बेचा है कितने में बेचा है, 110। और किसको बेचा था, यह बेचा था विनय को। तब तो यह विनय का अब हो गया क्या, अब विनय का यह यानी विनय को जब बेच दिया है तो अब यही जब जब विनय इस इतने रुपए में खरीदा है तो वह काम करेगा अब किसका, सीपी का, यानी कि विनय का क्या है, क्रय मूल्य, यानी कि विनय खरीदा है कितने में, 110 रुपए में। लेकिन जो विनय है, जो लॉस हो रहा है, विनय जब बेचता है तो वह कितने परसेंटेज के लॉस पर बेचता है, 20% की हानि पर वह बेच देता है। कितने प्रतिशत की हानि पर, तो 20% की जब हानि हो रही है तो देखना है कि आखिर में जो विनय बेचा है आखिर में कितने रुपए में बेचा है। तो एसपी आपका निकालेंगे यानी कि विक्रय मूल्य निकालेंगे तो हम लोग का हो जाएगा 110 गुणे 100 में से 100 में से जो है यानी कि आपका लॉस हो रहा है तो घटेगा, 100 में से 20 घटेगा तो कितना हो जाएगा 80, बटा में क्या 100, इससे ये कट गया, इससे क्या ये यानी कि अट्ठासी रुपये। कितने रुपए में बेचा है, अट्ठासी रुपए में। और किसको बेचा है अब वो देखिए, तब तो ये एसपी हो गया, विनय का एसपी जो है कि अठारह अट्ठासी रुपया। अब कहता है कि बेच दिया, किसको बेचा है, बिमल को, बिमल को बेचा है ना, तो अब तो ये बिमल का जो है कि क्या काम करेगा, अब बिमल के लिए, अब बिमल का यही काम करेगा क्या, सीपी, यानी कि बिमल, बिमल जो खरीद लिया है, बिमल, बिमल जो है खरीद लिया है तो वह क्रय मूल्य हो गया उसका, तो बिमल खरीदा है कितने में, अट्ठासी रुपए में। इसके बाद बिमल को कहता है क्या, बिमल ने विनोद को, अब कहता है कि बिमल ने विनोद को कितने रुपए में बेचता है, पच्चीस परसेंटेज के लाभ पर, यानी प्रॉफिट हो रहा है किसका, इसका कितना, पच्चीस परसेंटेज इसको प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, लाभ पर बेच दिया। किसको बेचा है, विनोद का ना। अब देखिए, अब विनोद को जब बेचा है तो कितना हुआ है देखिएगा, आप लोग इसको याद रखेंगे। अब इसका बेचा है तो आखिर में देखते हैं कि कितने में बेचा है, एसपी बराबर हो जाएगा अट्ठासी गुणे पच्चीस परसेंटेज का लाभ, तो सौ में पच्चीस, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अब बाटा में कितना, सौ, ठीक है। अब देखिए पाँच से कटाइए, यानी पच्चीस से कटा दी, पच्चीस चौको कितना हो जाएगा सौ, आ पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, फिर आठ चार से कटा दीजिए, चार दूनी के आठ, चार दूनी के आठ, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एस पी बराबर हो जाएगा कितना, पाँच दूनी के दस को शून्य हासिल एक, पाँच दूनी के दस और क्या ग्यारह, एक सौ कितना दस रुपए में वो क्या किया है, बेचा है, ठीक है। अब देखिएगा कहता है बेच दिया तब तो अब विनोद, विनोद को बीस परसेंटेज के लाभ पर बेच दिया, तब तो अब विनोद का, विनोद का अब यही काम करेगा क्या, सीपी, यानी कि विनोद का अब क्रय मूल्य हो जाएगा एक सौ कितना दस। तो अब विनोद कितने में खरीदता है, एक सौ दस रुपए में खरीदता है, ठीक है। अब इसके बाद ये क्या कह रहा है समझिएगा, कहता है कि विनोद ने यदि दो सौ, दो हज़ार सात सौ पचास रुपये का मूल्य दिया तो विजय ने रेडियो को कितने में खरीदा था। अब देखिए, जब यह विनोद जो है कि एक सौ दस रुपये में खरीदता है तब यह जो है कि विजय कितने में खरीदा था, एक सौ, सौ रुपये में। कितने रुपये में खरीदा था, सौ रुपये में। यानी कि जब वह, जब विनोद सौ रुपये में एक सौ दस रुपये में खरीदता है तब तो यह विजय कितने में खरीदा था, एक सौ, सौ रुपये में। जब विनोद जो है यदि एक, विनोद जो है एक सौ दस रुपये में खरीदता है तो विजय वह खरीदा था कितने रुपए में, सौ रुपये में। ठीक है, यानी कि एक सौ दस पर दस रुपये में ये तो खरीद लिया, लेकिन वह खरीदा था कितने में, सौ रुपये में। यानी एक सौ दस पर वह सौ रुपये में खरीदा था, तो यानी कि हम लोग एक पर निकालेंगे तो सौ बटा में कितना हो जाएगा, एक सौ दस, एक पर हुआ। और यही कह रहा है कि यदि वह दो हज़ार सात सौ पचास रुपये में खरीदता, दो हज़ार सात सौ कितने में, पचास रुपये में खरीदता, तब तो यह हो जाएगा सौ और बाटा में एक सौ कितना दस और गुणे दो हज़ार सात सौ कितना पचास रुपये। तब तो इससे ये क्या होगा, कट जाएगा। और ग्यारह से कटा दीजिए तो ग्यारह दूनी के कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, और ग्यारह पच्चीस क्या पचपन, यानी कि पच्चीस हुआ। और पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ रुपया। यानी कि वह जो है कि खरीदा था, यानी कि दो हज़ार सात सौ जब पचास रुपये में यदि खरीदता है कौन, विजय खरीदता है, तो इसका मतलब कि वह जो है कि खरीदा होगा कौन, विजय खरीदा होगा। यानी कि आप विनोद, विनोद यदि दो हज़ार सात सौ पचास रुपये में खरीदता है तब जो है कि विजय कितने का लिया होगा, विजय का लास्ट वाला प्राइस और था, अब हो गया कितना, दो सौ जो है कि पचास, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ। यानी कि इसका कहने का मतलब यह है, कहता है यदि विनोद दो हज़ार सात सौ पचास रुपये में खरीदता है तब विजय जो है कितने में खरीदा, खरीदेगा। अब देखिए, जब विनोद जो है, जब विनोद सौ रुपया में खरीदा था, खरीदा है, सौ रुपये में खरीदा है, तो विजय का जो शुरुआत वाला मूल्य कितना था, नहीं, विनोद जो है एक सौ दस रुपये में जब खरीदा है तो विजय जो है कितने रुपए में खरीदा था, सौ रुपये। यानी कि एक सौ दस का जब ये खरीदता है तो ये जो है कि सौ रुपये में खरीदा, ठीक है। तो एक रुपये में यदि खरीदता है तो इसका सौ बटा में एक सौ दस हो जाएगा। और यदि जो है विनोद दो हज़ार सात सौ पचास रुपये में खरीदता है तब जो है कि विजय कितने में खरीदेगा, दो हज़ार पाँच सौ रुपये में खरीदेगा, ठीक है। तो ये रहा आपका आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। थोड़ा जो है कि लंबा हो गया तो आपको आप जो, जो है कि यदि समझ जाते हैं तो बिल्कुल आपको आसान हो जाएगा। चलिए ये आपका रहा अठारह नंबर। चलिए देखते हैं उन्नीस नंबर कि जो है प्रश्न नंबर उन्नीस कैसे होगा।
तो प्रश्न नंबर उन्नीस कहता है, क्या कहता है कि यदि कोई कोई व्यक्ति दो हज़ार में दो वस्तुओं को समान मूल्य पर खरीदता है और उसने, उसमें से एक को 20 प्रतिशत लाभ तथा दूसरे को 20 प्रतिशत हानि पर बेचता है तो उसे कितने प्रतिशत लाभ अथवा हानि हुई? तो एक फ्रेंड्स जो है कि आप लोग एक बात याद रखिएगा, जितने में हम लोग परसेंटेज के लाभ से यदि बेचते, जैसे मान लीजिए जो है कि दस रुपए के यदि हम पेन खरीदते हैं और इसमें जो है कि दस प्रतिशत का लाभ लेकर बेचते हैं, कितने प्रतिशत का? दस प्रतिशत का यदि लाभ लेकर बेचते हैं और लाभ लेकर तो बेच दिए, लेकिन फिर आगे चल के हम लोग दस परसेंटेज की हानि से फिर बेच देते हैं। तो ये बताइए, एक बार लाभ लेकर उतने का बेच दिए, एक बार हानि लेकर उतने का बेच दिए, तो क्या कुछ लाभ या हानि हुई? नहीं हुई। यानी कि आपका सिर्फ होगा क्या, जीरो परसेंटेज का लाभ और जीरो परसेंटेज की क्या हानि, यानी कि कुछ भी उसके मान में कोई भी परिवर्तन नहीं होने वाला है। तो जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ए आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है, यानी कि जीरो परसेंटेज। यानी क्यों जीरो परसेंटेज? क्योंकि जितने में वह लाभ से बेचा है और जितने जितने लाभ से वह खरीदा था, जितने लाभ से वह बेचा है उतने ही लाभ से क्या है, जितने लाभ से वह जो है खरीदा था उतने ही लाभ से वो क्या कर दिया, बेच दिया। दस परसेंटेज के लाभ से तो खरीदा था, लेकिन फिर दस परसेंटेज की हानि से वह बेच दिया है, तो कुछ लाभ होगा नहीं होगा, यानी कि कितना होगा, जीरो परसेंटेज। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए कहता है जो है कि बीस कि कोई व्यक्ति दो घोड़े प्रत्येक को 600 में बेचता है, एक पर उसे 20 प्रतिशत का लाभ होता है तथा दूसरे पर 20 प्रतिशत की हानि होती है, तो उसे कुल लेन देन पर कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होती है? तो प्रतिशत लाभ या हानि निकालते हैं तो बस कुछ नहीं करना है, फार्मूला होता है यक्स स्क्वायर बटा में सौ, इसके बाद क्या परसेंटेज हो जाता है। तो यहाँ से आपका हो जाएगा क्या यक्स स्क्वायर, यानी कि यक्स स्क्वायर समझ रहे हैं क्या है, जो परसेंटेज लाभ और हानि जितने प्रतिशत का लाभ और हानि हो रहा है वही है, दोनों मान सेम है, दोनों मान सेम है तो कोई एक ही होगा, तो यानी कि बीस का स्क्वायर बटा में क्या सौ परसेंटेज, यानी कि इक्वल टू हो जाएगा चार सौ बटा में क्या सौ हो जाएगा, तो सौ चौके चार सौ, यानी कि कितना परसेंटेज, चार परसेंटेज। कितना परसेंटेज हुआ, चार परसेंटेज हुआ, यानी कि आपका जो है कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, कितना परसेंटेज, चार परसेंटेज। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं जो कि इक्कीस क्या कह रहा है। इक्कीस में देखिएगा, इक्कीस कहता है कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य, दो वस्तुओं का क्रय मूल्य दिया है। प्रश्न नंबर इक्कीस कहता क्या है, जरा देखिएगा ध्यान से। कहता है कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य, दो वस्तुओं का क्रय मूल्य तो मान लेते हैं, कहता है कि फर्स्ट और सेकंड का, यानी दोनों वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है आपका दिया है बीस पचास, ठीक है। और कहता है कि यदि विक्रय मूल्य समान हो तो उनके, उनमें से एक को 25 प्रतिशत लाभ पर तथा दूसरे को 20 प्रतिशत की हानि पर बेचा गया तो दोनों का क्रय मूल्य अलग अलग क्या होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। कहता है क्या, जरा देखिएगा। कहता है कि दो वस्तुओं का क्रय मूल्य आपका दिया है बीस पचास, यानी कि दो हज़ार जो है कि पचास रुपये दिया है दोनों वस्तुओं का क्रय मूल्य। तो पहले तो मानेंगे कि मान लेते हैं कि माना पहली वस्तु का क्रय मूल्य, यानी क्रय मूल्य जो है पहली वस्तु का सीपी जो हो जाएगा आपका कितना है यक्स। यदि हम लोग कहते हैं कि पहले का यदि यक्स है तो दूसरे वस्तु का यदि सीपी फाइंड करेंगे तो हम लोग का कितना हो जाएगा, पूरे आपका है बीस पचास में से हम लोग यक्स घटा देंगे तो पता चलेगा कि कितना दूसरे का है, समझे हैं ना। अब कहता क्या है, कह रहा है कि पहले वस्तु का, ठीक है, पहले वस्तु का कितना बीस प्रतिशत, पहले वस्तु का कितना कह रहा है बीस प्रतिशत क्या लिया जा रहा है जरा देखिएगा। कहता है कि उनमें से बीस प्रतिशत की लाभ पर तथा दूसरे को बीस प्रतिशत की हानि, पच्चीस प्रतिशत की लाभ पर तथा बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है। तो आपका जो विक्रय मूल्य है पहले वस्तु का विक्रय मूल्य, यानी पहले वस्तु का हम लोग एसपी निकालेंगे। अब पहले वस्तु पर कितने का जो है परसेंटेज लाभ हो रहा है देखिएगा, पहले का यक्स है अगुणे, कहता है क्या कि पहले का 20 प्रतिशत लाभ, यदि 100 पर 20 प्रतिशत यदि लाभ लिया जाता है तो आपका 100 कितना हो जाएगा, 20 प्रतिशत नहीं 25 प्रतिशत लाभ लिया जाए तो 100 जो है कि 25 हो जाएगा, अब बाटा में कितना हो जाएगा 100। ठीक है, अब ये हो जाएगा आपका पच्चीस सौ पाँच एक सौ पच्चीस सौ पच्चीस चौको कितना सौ, यानी कि हो जाएगा पाँच एक्स बटा में कितना चार। यानी कि यदि वह वस्तु, यदि वस्तु का क्रय मूल्य यदि यक्स रुपया हो और बीस पच्चीस प्रतिशत के यदि लाभ पर बेचते हैं तो उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा पाँच एक्स बटा में कितना चार। ठीक है, लेकिन दूसरी बात क्या कह रहा है देखिएगा, कहता है कि दूसरी बार यानी दूसरे का यदि एसपी है, यानी कि जो है सेलिंग जो प्राइस है, विक्रय मूल्य जो है, यदि 20 प्रतिशत की हानि पर यदि बेचा जाता है तो इसका हो जाएगा कितना दो, यानी कि बीस पचास है माइनस यक्स है। आप 20 प्रतिशत की हानि पर का मतलब यह होता है कि 100 पर यदि 20 प्रतिशत हानि होती है तो आपका कितना हो जाएगा 80 होगा कि नहीं होगा। आप बाटा में कितना हो जाएगा सौ, है जीरो से जीरो कट गया और दो चौके आठ हुआ दो पाँचे दस। ठीक है, अब जरा मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसमें, तो हम लोग का हो जाएगा यह हो जाएगा माइनस चार यक्स, थोड़ा नीचे लिख लेते हैं, हो जाएगा माइनस चार यक्स, और यह हो जाएगा चार शून्य शून्य चार पच्चीस बीस, और यह हो जाएगा कितना, चार दूनी के आठ। समझे हैं, चार से दोनों में मल्टीप्लाई होगा ना, तो यह हो जाएगा चार यक्स माइनस में और इसको जीरो हो जाएगा, और चार पच्चीस बीस हो जाएगा, और यह हो जाएगा चार दूनी कितना आठ। अब बाटा में कितना है पाँच। लेकिन कहता क्या है कि दोनों का जो क्रय मूल्य है समान है, दोनों का क्रय मूल्य क्या है समान है, तो दोनों का क्रय मूल्य समान है तो हो जाएगा पाँच एक्स बटा में चार I equal to हो जाएगा आठ सौ जो है कि सॉरी आठ सौ आठ हज़ार दो सौ माइनस चार एक्स बटा में कितना पाँच, तिर्यक मल्टीप्लाई कर दे सकते हैं तो यह हो जाएगा पच्चीस एक्स। ठीक है, इसके बाद हम लोग का हो जाएगा कितना देखिएगा जीरो जीरो चार दूनी के आठ और आठ चौको कितना बत्तीस, समझे हैं ना। यह हो जाएगा माइनस चार चौको सोलह हो जाएगा, सोलह को इधर करेंगे तो पच्चीस और सोलह कितना हो जाएगा दोस्तों इकतालीस होगा ना। अब इकतालीस एक्स बराबर हो जाएगा बत्तीस हजार आठ सौ, यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा, यदि हम लोग इसको कटाते हैं यानी कि इकतालीस से हम लोग डिवाइड करते हैं तो कितना हो जाता है जरा देखिएगा, यह हो जाएगा आठ चौको बत्तीस हो जाएगा, यानी कि टोटल आपका कितना हो जाएगा आठ सौ, कितना हो जाएगा आठ सौ, यानी कि यक्स बराबर कितना हुआ आठ सौ। पहले का जो है सीपी यानी कि आपका क्रय मूल्य है आठ सौ रुपया हुआ, लेकिन पूछता है कि दूसरे का भी क्रय मूल्य कितना है, तो पहला इतना था ना, तो अब यहाँ से दो यानी कि दो हज़ार पचास में से घटा देंगे आठ सौ, तो दोस्तों कितना बचा पाँच बचा। अब यह हो जाएगा पाँच, सॉरी यह जीरो हो जाएगा ना, जीरो हुआ, अब पाँच हुआ, दस में से आठ घटेगा तो दो हुआ और यह एक हुआ, यानी कि आपका हो जाएगा बारह सौ कितना पचास, यानी कि दूसरे का आपका बारह सौ पचास हो जाएगा आंसर, आप पहले का कितना हो जाएगा आठ सौ, समझे हैं। तो ये आपका आंसर रहा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, सी आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है, आठ सौ और कितना बारह सौ पचास। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर जो है कि बाईस। प्रश्न नंबर जो बाईस कह रहा है, कहता है कि यदि छब्बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य पच्चीस वस्तुओं को विक्रय मूल्य के बराबर है। अब समझिएगा, कह रहा, कह रहा है कि छब्बीस वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है, तो क्रय मूल्य यानी कि मान लीजिए सीपी बराबर यदि जो है, यदि एसपी के बराबर है, यदि जो सीपी है यानी क्रय मूल्य जो है यदि विक्रय मूल्य के वस्तुओं के यदि बराबर है, तो उस समय आपका यदि परसेंटेज लाभ या हानि निकालनी होती है तो मान लेते हैं कि सी पी एक्स है और एस पी आपका वाई है, इन दोनों वस्तुओं जो है यानी कि जो क्रय मूल्य है वह विक्रय मूल्य के यदि बराबर है, यानी कि एक्स वस्तुओं का क्रय मूल्य वाई वस्तुओं के विक्रय मूल्य के यदि बराबर होता है तो उस समय यदि परसेंटेज लाभ या हानि निकालनी होती है तो आपका होता है एक्स माइनस वाई गुणे सौ होता है, आप बाटा में आपका क्या हो जाता है वाई। तो उसी तरह से आपका कहता क्या है कि पच्चीस वस्तु छब्बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य, तो यह सी पी छब्बीस है और एस पी कितना है पच्चीस है, तो कहता है कि इसका प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगा। तो प्रतिशत लाभ या हानि निकालने के लिए आपका कुछ नहीं करना है, छब्बीस माइनस पच्चीस कर देना है और गुणे सौ कर देना है, और बाटा में आपका y यानी कितना है पच्चीस, तो छब्बीस में से एक घटेगा तो छब्बीस में से पच्चीस घटेगा तो एक होगा, और एक से सौ में गुणा सौ और पच्चीस से सौ में भाग देंगे तो कितना चार परसेंटेज, यानी कि कितने परसेंटेज का लाभ हो रहा है, चार परसेंटेज का क्या हो रहा है लाभ हो रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, आपका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अब प्रश्न नंबर जो है कि तेईस पे। प्रश्न नंबर तेईस आपको कहा क्या रहा है, देखिए प्रश्न नंबर तेईस है, कोई व्यापार दस रुपए में दस कलम खरीदता है और किसी कारणवश दस में यानी कि दस रुपए में ग्यारह की दर से बेचता है, तो कह रहा है कि प्रतिशत लाभ या हानि निकालिए। तो प्रतिशत लाभ या हानि निकालने के लिए करना क्या है, कुछ नहीं करना है। पहले देखिएगा दिया है दो दो बार एक ही मान दिया है, तो ग्यारह में दस और इसके बाद दस में क्या ग्यारह, तो इसके बाद हम लोग करेंगे क्या, पहले का स्क्वायर यानी कि ग्यारह का स्क्वायर करेंगे और माइनस करेंगे दस का स्क्वायर और इसके बाद करेंगे गुणे सौ करना है। बस वही आपको करना है जिस तरह से प्रश्न नंबर बाईस को हल किए हैं, और सिर्फ आपका दो बार दिया तो स्क्वायर कर बाटा में। अब देखिए जो बड़ा है उसी का हम लोग स्क्वायर करते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह का क्या स्क्वायर। अब इसके बाद इसका ये वर्ग करते हैं तो आपका हो जाएगा ग्यारह ग्यारह हम कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस और माइनस कितना हो जाएगा सौ और गुणे आपका कितना हो जाएगा सौ, और बाटा में एक सौ कितना इक्कीस। अब इसके बाद हम लोग घटाएंगे तो एक सौ इक्कीस में से सौ घटाइए तो इक्कीस गुणे कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, और बाटा में कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। इसके बाद हम लोग मल्टीप्लाई यदि करते हैं तो यह हो जाएगा कितना इक्कीस सौ और बाटा में कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। और इसका हम लोग यदि प्रतिशत लाभ पूछा है ना तो परसेंटेज तो लगे लगेगा ही, और हम लोग भाग देते हैं तो आपका कितना हो जाएगा देखिए एक सौ इक्कीस से देना है तो यह हो जाएगा एक बार हो जाएगा एक सौ इक्कीस, यह नौ हो गया, दस में से यह आठ हो गया और ये कट गया, यानी कि बारह सते चौरासी होगा, बारह सते चौरासी यानी कि यह जीरो उतर जाएगा तो सात एकम सात हुआ, सात दूनी के चौदह को चार हाथ से लेक और सात एकम सात, सात और एक कितना आठ, यह हो जाएगा कितना, घटा देंगे तो दो हो जाएगा, दस में से सात घटेगा तीन और यह हो जाएगा आठ, आठ में से चार घटेगा चार, यानी कि आपका हो गया सत्रह सही तिरालीस बटा में कितना, एक सौ इक्कीस परसेंटेज का क्या होगा, लाभ आपका होगा। सत्रह सही तिरा, सत्रह सही तिरालीस बटा में एक सौ कितना, इक्कीस परसेंटेज का क्या होता है, लाभ हो रहा है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यानी कि सत्रह सही तिरालीस बटा में कितना, एक सौ इक्कीस। ठीक है, चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि चौबीस, चौबीस क्या कह रहा है वो देखिए। कहता है प्रश्न नंबर चौबीस कि एक कलम विक्रेता ने पाँच रुपए के छः की दर से कलम खरीद कर, यानी कि छः रुपये, छः पेनों का जो दाम है पाँच रुपया है, छः पेनों का दाम कितना है, पाँच रुपया यदि है, तो कहता है कि वो यदि उसे वह बेचता है चार पेन यदि तीन रुपये में वह बेचता है तो कहता है कि उसका प्रतिशत लाभ या हानि क्या होगी। तो सबसे पहले आपको फाइंड करना है कि वह लाभ कमा रहा है या हानि कमा रही है। ठीक है, यानी कि लाभ कितने का है या लाभ उसको लाभ हो रहा है या हानि हो रहा है। तो सबसे पहले हम लोग को फाइंड करना है कि एक एक पेन का जो है कि दाम कितने का है, तो उसके बाद हम लोग निकालेंगे। चलिए, कहता है कि छः पेन, कितने पेन, छः पेनों का दाम यदि आपका कै रुपया है, पाँच रुपया। समझिएगा, छः पेन जो है खरीदता है कितने से, पाँच की दर से। तो यदि एक पेन हम लोग निकालते हैं कितने का, एक पेन का निकालेंगे तो पाँच बाटा में कितना होगा दोस्तों, छः होगा कि नहीं होगा। अब पाँच बाटा में छः का मतलब आपका zero point eight, zero point eight कुछ करके होगा ना। अब देखिए ये तो आपका पहला रहा, यानी कि इतना रुपया हुआ एक पेन का। लेकिन कहता है कि चार, यदि चार पेन के दर से, यानी कि चार पेन जो है आपका बेचता है कितने रुपए में, तीन रुपए में। चार पेन जो है बेचता है यदि तीन रुपए में, तो एक पेन कितने रुपए में बेचेगा वो निकालेंगे तो तीन बटा में कितना होगा, चार। तो यह होगा आपका जीरो पॉइंट सेवन, क्या होगा, जीरो पॉइंट सेवन कुछ करके होगा, और वह होगा जीरो पॉइंट एट कुछ करके होगा। तो आपका जीरो पॉइंट आठ बड़ा है या जीरो पॉइंट सात बड़ा है, जीरो पॉइंट आठ बड़ा है ना। तो यानी कि यह तो जब मान यह अधिक है, यानी एक रुपये का दाम, यानी कि एक रुपये का नहीं, एक पेन का दाम पाँच बटा में छः है और एक पेन का दाम जो है कि तीन बटा में यहाँ पर चार है, यानी कि पहले पेन का दाम जो है कि अधिक है, जीरो पॉइंट यहाँ मान लेते हैं कि कुछ zero point eight three three करके होगा और यह जीरो पॉइंट सेवन कुछ करके होगा। तो ये देखिए आठ बड़ा है या सात बड़ा है, समझिएगा। शुरू में एक पेन का दाम जो है खरीदा, यानी एक पेन वह खरीदा है जीरो पॉइंट आठ रुपए में, ठीक है, लेकिन यह बेचता है क्या जीरो पॉइंट सेवन पैसे में, वो क्या करता है, बेचता है, यानी कि अस्सी पैसे में खरीदा है और बेचता है कितने में, सत्तर पैसे में वो क्या करता है, बेचता है। तो ये बताइए लाभ हो रहा है या हानि हो रही है, हानि हो रही है ना। तो ये तो हम लोग को समझ में आ गया कि हानि हो रही है, इस से हम लोग देख लिए ना कि हानि हो रहा है। अब देखिए तो प्रतिशत हानि कितना होगा वो देखिए, आपको निकालना है क्या, प्रतिशत हानि, क्योंकि हानि हो रही थी ना, तो प्रतिशत हानि बराबर होता है क्या, अब एक पेन का दाम पहले कितना था छः और माइनस कितना है तीन बटा में चार, तो देखना है यानी कि आपको हानि चाहिए, कौ रुपये की हानि हो रही है तो इसमें से इसको घटा देंगे और गुणे कितना होगा सौ होगा, और बटा में एक पेन का दाम स्टार्टिंग में कितने रुपए में खरीदा था वो पाँच बटा में छः रुपये में। समझ में आया है। अब इसके बाद सोल्यूशन यदि करते हैं तो छः चार का एलसीएम कितना हो जाएगा, चौबीस होगा कि नहीं होगा, ठीक है। और ये भिन्न पलट जाएगी तो ये मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में हो जाएगा छः बटा में कितना हो जाएगा पाँच और गुणे कितना सौ, ठीक है। अब छः चौको चौबीस चार होगा, चार पचे कितना हो जाएगा बीस होगा, और माइनस हो जाएगा चार छः के चौबीस छः होगा, और छः तेरी कितना अठारह। अब इसको हम लोग घटाएंगे तो आपका हो जाएगा दो बटा में कितना हो जाएगा चौबीस होगा कि नहीं होगा, और यह गुणे छः बटा में पाँच और गुणे कितना हो जाएगा सौ होगा। तो कटाइएगा, छः चौको चौबीस हुआ और दो दूनी के कितना हुआ चार हुआ, और यह हो जाएगा कितना बीस हो जाएगा, ठीक है। और यह हो जाएगा दो पाँच दो दहा में कितना बीस, जो कि ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है। कितना परसेंटेज दोस्तों, दस परसेंटेज की उसको क्या हो रही है हानि हो रही है। उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप इस तरह से हल करेंगे। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस कहता क्या है, जरा वो देखिएगा। प्रश्न नंबर जो है कि पच्चीस, प्रश्न नंबर पच्चीस जो है कहता क्या है जरा देखिएगा। कहता है कि इस सौदागर ने, एक सौदागर ने कुछ गेंद तीन रुपए में चार के भाव से, यानी कि चार जो गेंदें हैं तीन रुपए के भाव से यदि खरीदता है, के भाव से खरीद कर चार रुपए के पाँच के भाव से बेची, इस प्रकार उसे सोलह रुपए का लाभ हुआ। तो बताइए सौदागर ने कितनी गेंदें खरीदी और कितने प्रतिशत का लाभ हुआ। ठीक है, चलिए आते हैं। तो मान लेते हैं कि माना सौदागर ने जो है कि बीस गेंदें खरीदी, माना मान लेंगे कि माना सौदागर द्वारा कुल गेंदों की संख्या कितनी है खरीदी गई बीस। यदि हम लोग चार और पाँच का एलसीएम निकालते हैं तो कितना होता है आपका बीस होता है ना, तो चार और पाँच का एलसीएम निकाला गया है, वही आपका फाइंड हुआ है क्या बीस। तो अब देखिएगा, कहता है कि छः, चार के भाव से तीन, यानी कि चार जो है गेंदे जो है कि तीन रुपए के भाव से खरीदता है। चार गेंद यदि कितने रुपए के भाव से, तीन रुपए के भाव से खरीदता है तो एक गेंद कितने का हो जाएगा तीन बटा में चार रुपए का एक गेंद। इसलिए कुल गेंदों की संख्या कितनी है बीस, तो बीस गेंद हो जाएगा आपका, हो जाएगा बीस गुणे तीन बटा में कितना चार, तो चार पाँचे बीस और पाँच एक कितना पंद्रह।
यानी कि बीस यदि गेंद यदि वह खरीदता है तो आपका कितने का भाव से खरीदता है, पंद्रह रुपए का। लेकिन आगे कहता है क्या, यदि पाँच गेंद चार रुपए के भाव से, अगला प्रोसेस है पाँच गेंद जो है यदि चार रुपए के भाव से खरीदता है तो उसी तरह से यदि हम लोग बीस गेंद निकालते हैं तो चार बटा में पाँच का गुणे कितना हो जाएगा, बीस। तो यह हो जाएगा पाँच चौको बीस, चार चौको कितना, सोलह रुपए के भाव से। कितने रुपए के, सोलह रुपए के भाव से, ठीक है। तो अब देखिएगा जो बीस गेंद है वह पंद्रह रुपए के भाव से खरीदा था, ठीक है, और यहाँ पर जो बीस गेंद है यहाँ पर आकर के कितने के, सोलह रुपए के भाव से क्या किया है, बेच दिया है। तो आपका लाभ कितने का होगा, एक रुपए का लाभ हुआ ना। तो वही कहता है कि इसका जो है कितने प्रतिशत का लाभ हो रहा है, ये आपका क्रय मूल्य है लेकिन बेचा है इतने में, तो एक रुपए का लाभ हो रहा है ना। तो लाभ हम लोग देखते हैं, यानी यदि हम लोग प्रतिशत लाभ निकालेंगे तो कितना होगा, देखिए आपका लाभ होता है तो लाभ कितने रुपए का हो रहा है, एक रुपए का, गुणे कितना, सौ। अब बटा में क्रय मूल्य खरीदा था कितने में, पंद्रह रुपए में, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा सौ बटा में कितना, पंद्रह हो जाएगा। आप भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह छः का नब्बे होता है, छः सही दस बटा में कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंटेज, यानी कि छः सही दस बटा में कितना, पंद्रह परसेंटेज आपका हुआ क्या, लाभ। लेकिन हम लोग इसको और कटा सकते हैं, तीन पचे जो है कि पाँच तेई पंद्रह हो जाएगा, और पाँच दूनी के क्या, दस, यानी कि छः सही दो बटा में कितना, तीन परसेंटेज का क्या हुआ, लाभ हुआ। लेकिन कहता है कि जब एक रुपए का लाभ होता है, कितने रुपए का, एक रुपए का लाभ होता है तो उसमें बीस जो है कि गेंद खरीदता है, एक रुपए के लाभ पर जो है कि बीस गेंद खरीदता है। तो इसी तरह से कहता है कि यदि सोलह रुपए का लाभ हो तो सोलह रुपए के लाभ पर कितना हो जाएगा, एक रुपए के लाभ पर बीस गेंद खरीदता है, तो सोलह रुपए के लाभ पर यदि हम लोग निकालते हैं तो बीस गुणे कितना हो जाएगा, सोलह, और सोलह दुना कितना, बत्तीस, यानी कि तीन सौ कितना, बीस। यदि उसे जो है कि सोलह रुपए का यदि लाभ होता है तो वह खरीदेगा तीन सौ बीस गेंद। तो जो कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, यानी कि तीन सौ बीस गेंद खरीदेगा और कितने परसेंटेज का लाभ हुआ था, छः सही एक दो बटा में कितना, तीन परसेंटेज का क्या हुआ, लाभ हुआ। तो उम्मीद होगी आपको समझ में आ गया है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि छब्बीस में आपका कहा क्या रहा है। देखिए देखिए प्रश्न नंबर छब्बीस है क्या, कहता है कि एक फल विक्रेता ने एक रुपए में पाँच संतरे यदि खरीदता है, इस पर यदि पच्चीस जो है परसेंटेज कमाने के लिए, पच्चीस परसेंटेज का लाभ कमाने के लिए उसे एक रुपए के कितने संतरे की दर से बेचना होगा। देखिएगा यदि कहता है कि यदि जो विक्रेता है यदि पाँच संतरे को यदि एक रुपए में, जो विक्रेता है पाँच संतरे को यदि एक रुपए में खरीदता है, यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे पाँच संतरे ठीक है, यदि वह पाँच संतरे यदि एक रुपये में खरीदता है, पाँच संतरे कितने रुपए में, एक संत, एक रुपए में, तो कहता है कि यदि उस पर पाँच पच्चीस परसेंटेज का क्या लाभ कमाने के लिए, तो पच्चीस परसेंटेज का लाभ, तो पहले हम लोग ये यदि ये देखेंगे कि पाँच संतरे जो है, यदि पाँच संतरे का यदि वह हम लोग निकालते हैं क्या एस पी, यानी कि पाँच संतरे को वह कितने रुपए में वह बेचता है, तो तब हम लोग को पता चलेगा ना कि पाँच संतरे जो है कि कितने रुपए में वह बेचेगा। तो अब देखिए पहले हम लोग निकालेंगे एस पी, यानी कि हम लोग कहते हैं क्या सेलिंग प्राइस ना, विक्रय मूल्य कहते हैं। तो आपका होता है क्या सीपी, यानी कि क्रय मूल्य, आखिर में वह खरीदता कितने में है, तो खरीदा है एक रुपए में पाँच संतरे को ना, गुणे सौ प्लस आ कितने परसेंटेज का प्रॉफिट कमाने के लिए कह रहा है, पच्चीस परसेंटेज का आपका प्रॉफिट कह रहा है, कितने परसेंटेज का, पच्चीस परसेंटेज का, ठीक ना। तो यह हो जाएगा कितना पच्चीस, आपका देख रहे हैं ना ये एस पी वाला है, यही फार्मूला हम लोग लागू कर रहे हैं। यहाँ से हो जाएगा बाटा में क्या सौ, अब यह हो जाएगा दोस्तों कितना एक सौ पच्चीस, अब बाटा में कितना हो जाएगा सौ, तो हम लोग भाग दे देंगे तो पच्चीस पाँच कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस, और यह हो जाएगा पच्चीस चौको सौ, और डिवाइड कर देंगे तो यह हो जाएगा एक दशमलव दो पाँच, यानी कि एक रुपया जो है कि पच्चीस पैसा में, सुनिएगा कहता है कि एक रुपया पच्चीस पैसा इतने रुपए में, यानी कि एक रुपया पच्चीस पैसा में वह बेचता है कितने संतरे, पाँच संतरे बेचता है। एक रुपया पच्चीस पैसे में वह कितना संतरा बेचता है, यदि वह पाँच संतरा बेचता है तो एक संत एक रुपये में वह कितना बेचेगा। देखिए एक दशमलव दो पाँच रुपये में यदि वह पाँच संतरे बेचता है तो हम लोग यदि निकालते हैं कि एक रुपये में कितना बेचेगा, तब तो हो जाएगा पाँच बटा में कितना हो जाएगा एक दशमलव दो पाँच, और गुणे कितना कर सकते हैं एक, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा आपका कितना, यह हो जाएगा पाँच कम पाँच, और ये हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच दूनी के दस हो जाएगा, और पाँच पच्चीस कितना पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा एक बटा में जीरो दशमलव दो पाँच होगा कि नहीं होगा। हम लोग जानते हैं कि जब पॉइंट हटाना होता है तो दो अंक पर है तो एक पर दो जीरो बढ़ा करके ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं, तो यह हो जाएगा सौ बटा में कितना पच्चीस होगा। अब पच्चीस चौको सौ, यानी कि एक रुपया में वह कितना संतरा बेचेगा, चार संतरे बेचेगा, ठीक है ना। यानी कि वह एक रुपये की बात करता है, कहता है कि वह एक रुपये में कितने संतरे की दर से बेचेगा, यानी कि एक रुपये में जो है चार संतरे बेचेगा, और जो खरीदार है वह चार संतरे कितने रुपए में खरीदेगा, एक रुपये में। तो आपका ये हो गया आंसर, यानी कि वह एक रुपये की दर से वह बेचता है तो एक रुपये में जो है कि चार संतरे वह बेचेगा। कब, जब वह एक दशमलव दो पाँच रुपये में, यानी कि एक दस, यानी कि एक रुपया पच्चीस पैसा में यदि वह पाँच संतरे यदि बेचता है तो हम लोग एक संतरे का निकालेंगे तो आपका एक रुपये में यदि निकालेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, चार संतरे, समझे है ना। अब चलते हैं आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर जो है कि सत्ताईस कहता क्या है जरा वो देखिए।
कहता है एक विक्रेता अपना माल क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, क्रय मूल्य पर बेचने का वह दावा कर रहा है। जैसे मान लीजिए हम सौ रुपये की वस्तु को खरीदते हैं तो हम कहते हैं कि जितने के हम वस्तु खरीदे हैं उतने में हम लोग बेचेंगे, लेकिन ये कहता क्या है जरा आगे देखिए। किंतु एक किलोग्राम बाटा के स्थान पर नब्बे ग्राम के झूठे बाटे का प्रयोग करता है। अब एक किलो का न रख करके जो है नब्बे नहीं नौ सौ ग्राम का जो है कि बाटा उस पर जो है कि रख देता है, तो उसका प्रतिशत लाभ कितना होगा। यदि हम लोग सौ रुपये की वस्तु को खरीदते हैं, यदि जो है कि हम लोग एक किलो की जगह पर यदि हम लोग नौ सौ ग्राम का बटखरा रख देते हैं तो हम लोग को लाभ ही ना होगा। तो आगे देखते हैं प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न पे कहता है कि एक विक्रेता अपना माल क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, किंतु एक किलोग्राम, तो मान लेते हैं कि माना एक किलोग्राम, एक किलोग्राम में आपका कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है ना, ठीक है। एक हज़ार ग्राम जो है माल का क्रय मूल्य, यानी कि आपका सीपी जो है मान लेते हैं कितना है, सौ रुपया। यानी कि एक हज़ार जब ग्राम जो है कि वह माल खरीदता है तो वह कितने रुपए में खरीदता है, मान लेते हैं सौ रुपये में खरीदता है। लेकिन कहता है कि सौ रुपये में जितने में हम खरीदे हैं उतने में हम लोग बेचने का दावा करते हैं, लेकिन सौ यानी कि एक हज़ार, यानी कि मान लेते हैं कि एक, एक हज़ार ग्राम जब खरीदता है तो सौ रुपये में खरीदता है, लेकिन वह एक हज़ार ग्राम की जगह पर अब कितना रखता है, नौ सौ ग्राम रखता है, तो तब तो उसे लाभ ही ना होगा। तो अब देखिए यदि वह रखता है कितना, नौ सौ ग्राम माल का, यदि सीपी निकालते हैं यानी कि 900 ग्राम कितने में खरीदा होगा तब वो कितना पड़ेगा उसको खरीदार, यानी कि 900 ग्राम माल जब खरीदता है तो उसका सीपी प्राइस हो जाएगा कितना, सौ बटा में कितना होगा, एक हज़ार होगा। एक हज़ार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पहले एक का निकालेंगे तो सौ बटा में एक हज़ार, अब गुणे कितना है, नब्बे है ना, नौ सौ। इससे ये क्या हुआ, कट गया, इससे ये क्या हुआ, कट गया। इसका मतलब कि उसको खरीदारी कितने की पड़ेगी, ये नब्बे होगा ना, यानी कि वह खरीदा हुआ कितने रुपए में, नब्बे रुपए में खरीदेगा और बेचेगा कितने में, सौ रुपए में, तब तो लाभ कितने का हुआ देखिएगा, तब तो हम लोग उसका लाभ जो हो जाएगा सौ रुपए में, इसका मतलब कि बेच दिया और खरीदा था कितने रुपए में, नब्बे रुपए में, तब तो कितने का हो गया, दस रुपए का क्या होता है, लाभ होता है। क्योंकि जब वह बटखरा नब्बे नौ सौ ग्राम का रखता है तो नौ सौ ग्राम को हम लोग निकालते हैं तो पता चलेगा कि वह कितने रुपए में खरीदेगा, नब्बे रुपए में खरीदेगा और बेचेगा कितने में, सौ रुपए में वह बेचता है, तो हम लोग कितने रुपए का लाभ हुआ उसको, दस रुपये का लाभ हुआ ना। अब कहता है कि प्रतिशत लाभ निकालिए, क्या कहता है, प्रतिशत लाभ निकालिए। तो चलिए प्रतिशत लाभ हम लोग निकालेंगे तो प्रतिशत लाभ बराबर होता है क्या, प्रतिशत लाभ यदि निकालते हैं तो प्रतिशत लाभ बराबर आपका होता है क्या, आपका लाभ होता है तो लाभ गुणे दस है और गुणे आपका सौ होता है, अब बाटा में आपका होता है क्या, क्रय मूल्य यानी खरीदा था कितने में, नब्बे रुपए में ना, इससे ये क्या हुआ, कट गया, तो आपका कितना हुआ, यहाँ से यह हो जाएगा दस दहा में सौ हुआ, अब बाटा में कितना नौ। यदि हम लोग डिवाइड करते हैं तो क्या मिलता है, देखिए सौ में यदि डिवाइड करते हैं नौ से, नौ दहा में नब्बे, नौ दहा में नब्बे, यानी कि एक बार पहले ले चलिए ना, इसके बाद यह हो जाएगा क्या, नौ हो जाएगा, यह एक हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा, फिर नौ एकम नौ, यानी कि ग्यारह सही एक बटा में नौ प्रतिशत का उससे क्या होता है, लाभ होता है। तो हम लोग का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है, ग्यारह सही एक बटा में कितना नौ परसेंटेज का क्या होता है, लाभ होता है। तो ये आपका रहा क्या आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर एक कौन सा करेक्ट है, ए आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। क्लियर हो गया है, उम्मीद होगी। तो देखिएगा कहता है कि एक किलोग्राम का जो माल है सीपी प्राइस आपका स्टार्टिंग में ले रहा है जो है कि सौ रुपया, ठीक है, सौ रुपये में यदि मान लेते हैं वह खरीदता है, लेकिन वह एक हज़ार ग्राम की जगह पर यदि नब्बे ग्राम रखता है तब तो उसका खरीदारी मूल्य कितना हो जाएगा, नब्बे रुपया हो जाएगा ना। तब तो नब्बे रुपये में है, लेकिन वह बेच दिया है कितने में, सौ रुपये में जब बेचा है तो दस रुपये का प्रॉफिट उसे हो रहा है। यदि परसेंटेज लाभ निकालेंगे तो हम लोग का परसेंटेज लाभ आपका होता है, यानी कि लाभ होता है, लाभ गुणे सौ बटा में क्या क्रय मूल्य जो खरीदा होगा तो नब्बे रुपये में वो खरीदा है, अब बेच दिया है कितने में, सौ रुपये। क्लियर है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि अट्ठाईस आपसे कहा क्या रहा है, देखिए तो प्रश्न नंबर अट्ठाईस है क्या, देखिएगा, कहता है कि एक साइकिल पंद्रह परसेंटेज लाभ पर बेची गई, यदि साइकिल दस प्रतिशत कम मूल्य पर खरीदी होती और पैंतीस सौ रुपये कम में बेची जाती तो लाभ बीस प्रतिशत होता, तो साइकिल का क्रय मूल्य क्या है। तो साइकिल का आपको क्रय मूल्य निकालना है कि जब वह पैंतीस रुपये में बेचता है, पैंतीस रुपये कम पैंतीस सौ रुपये कम में बेचता है, तब उसका जो है कि सीपी यानी कि जो है कि क्रय मूल्य क्या होगा, यानी कि जो है उसका सीपी क्या होगा। चलिए तो क्रय मूल्य निकालना है तो देखिएगा, मान लेते हैं कि माना, मान लेते हैं कि साइकिल कितने रुपए में खरीदी गई, सौ रुपए में। अब कहता है कि इस सौ रुपए पर कितने परसेंटेज के लाभ पर साइकिल जो है पच्चीस, पंद्रह परसेंटेज लाभ पर बेची गई, तो सौ यानी कि पंद्रह प्रतिशत लाभ पर यदि बेचता है तब उसका कितना हो जाएगा, सौ पर पंद्रह परसेंटेज ना, तो सौ आप प्लस कितना हो जाएगा पंद्रह, इजिकल टू कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। ठीक है, यानी कि वह बेचता है तो उसका एसपी हो जाएगा, यानी कि जो है विक्रय मूल्य जो होगा पंद्रह परसेंटेज यदि लाभ पर वह बेचता है तो उसका अब विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह। देखिएगा खरीदा था सौ रुपये में, लेकिन जब पंद्रह परसेंटेज का लाभ हो रहा है तो बेचता है कितना एक सौ पंद्रह रुपये में। ठीक है, इसके बाद कहता है कि दस परसेंटेज यदि कम मूल्य पर खरीदी, खरी, खरीदी होती, कहता है कि दस परसेंटेज क्या कम, तो जब दस परसेंटेज कम पर खरीदता है तो उसका जो है कि सीपी कितना होगा, यानी कि जब दस परसेंटेज कम पर वह खरीदता है तब उसका सीपी कितना रहा होगा, देखिए सौ और माइनस कितना दस, दस परसेंटेज कम पर खरीदता है तो अब इसका मतलब कितने रुपए खरीदा होगा, नब्बे रुपए का। अब देखिएगा खरीदा है नब्बे रुपए में, लेकिन बेचा है कितने में, अब एक सौ पंद्रह रुपये में। यदि वह यानी कि पंद्रह परसेंटेज लाभ पर वह बेचता है तो एक सौ पंद्रह रुपये में बेचेगा, और दस परसेंटेज लाभ पर यदि वह खरीदा होगा तो कितने रुपए में खरीदा होगा, नब्बे रुपये में। ठीक है, अब आगे का क्या आता है, कहता है कि यदि लाभ जो है कि बीस परसेंटेज होता है, तो लाभ बीस परसेंटेज होता है तो उसका देखते हैं कि जब लाभ बीस परसेंटेज हो रहा है तो आखिर में वह जो है कि सेलिंग यानी कि बेचा है कितने में, वो जरा देखिए बीस परसेंटेज लाभ पर, यानी कि हम लोग एसपी देखते हैं कि आखिर में विक्रय मूल्य कितना है, बीस परसेंटेज तो लाभ हो रहा है लेकिन आखिर में वो बेचा है अब कितना, तो अब देखिएगा होता है आपका क्या, क्रय मूल्य होता है तो नब्बे हो गया, गुणे होता है आपका सौ और प्लस लाभ होता है कितना है बीस, अब बाटा में कितना होता है सौ। फार्मूले के अनुसार हम लोग चले हैं तो यह हो जाएगा नब्बे गुणे यह हो जाएगा एक सौ कितना बीस, अब बाटा में कितना सौ, तो इससे ये कट गया, इससे ये, यानी कि बारह आठ की बारह नवा एक सौ आठ, यानी कि आठ नहीं नौ दूनी अठारह को आठ हाथ से लेक और नौ एकम नौ क्या दस, एक सौ आठ रुपये में। यानी कि यदि वह नब्बे रुपये में वह खरीदता है, अब उसके बाद यदि वह जो है कि बीस परसेंटेज लाभ पर यदि बेच देता है तब हम लोग का हो जाएगा क्या, यानी कि उसका जो विक्रय मूल्य होगा, विक्रय मूल्य कितना होगा दोस्तों आपका, वह विक्रय मूल्य यानी कि बेचा है कितने रुपए में, एक सौ आठ रुपए में क्या किया है, बेचा है। लेकिन अब देखते हैं इन दोनों के बीच अंतर कितने का है, इन दोनों के बीच जो है अंतर कितने का, यानी कि कितने कम पर अब वो बेचता है, तो आपका हो जाएगा अब देखिएगा, यानी कि वह जो है कि सात रुपए कम में वह क्या किया है, बेचा है। कितने रुपए कम में, सात रुपए में कम में वह क्या किया है, बेच दिया है। कब, जब उसका जो है कि बीस प्रतिशत लाभ का होता है। एक बार आठ सौ रुपये एक सौ आठ का बेचा है ना, लेकिन पहली बार जो है यदि पंद्रह परसेंट लाभ पर वह बेचा था तो पंद्रह एक सौ पंद्रह हुआ। अब इसके बाद जो है कि बीस परसेंट लाभ पर बेचा था तो एक सौ कितना हुआ, आठ। कब, जब खरीदा था वह नब्बे रुपये में तब। अब आगे देखते हैं, चूंकि जब वह, ठीक है, जब उसका एसपी जो है सात रुपया कम था, ठीक है, जब उसका विक्रय मूल्य सात रुपया कम है तब वह वस्तु को कितने रुपए में खरीदा था, सौ रुपए में। जब सात रुपया कम हो रहा है तो वह सौ रुपये में खरीदा था। जब एक रुपया कम होगा तब वह कितने में खरीदेगा, सौ बटा में कितना, सात। और इसलिए कहता है कि यदि वह पैंतीस रुपये में, पैंतीस रुपये जो है यदि कम में, यानी कि वह पैंतीस रुपये, यानी कि जब सात रुपये कम में वह बेचता है तो सौ रुपये में खरीदा था, और जब एक रुपये कम में यदि बेचता है तो सौ बटा में कितना हो जाएगा, सात। और यदि पैंतीस रुपये में कम में खरीद बेचता है तब वह खरीदा होगा कितना, सौ, और गुणे कितना हो जाएगा, पैंतीस, और बटा में कितना, सात, और सात पचे कितना, पैंतीस, यानी कितने रुपए में दोस्तों, पाँच सौ रुपये में क्या किया होगा, वह खरीदा होगा, तब वह जो है कि पैंतीस रुपये कम में क्या करेगा, बेचेगा। क्लियर है। चलिए देखते हैं ऑप्शन नंबर जो है कि आपका सी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर क्या, सी, यानी कि पाँच सौ रुपये कम जो है कि वह पाँच सौ रुपये में क्या किया होगा, यदि यदि वह पाँच सौ रुपये में खरीदता तब जाकर के पैंतीस रुपये कम में क्या करता, बेचता। ठीक है, ये रहा आपका क्या आंसर, जो ऑप्शन नंबर क्या है, सी है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर उनतीस में आपको पूछा क्या है। प्रश्न नंबर उनतीस देखिए कहता है कि 20 किलोग्राम चीनी पंद्रह रुपए की दर से, अब देखिएगा चीनी जो है 20 किलोग्राम खरीदता है कितने रुपए की दर से, पंद्रह रुपए की दर से, तो पंद्रह दूनी के कितना हो जाएगा, तीस, यानी कि तीन सौ रुपया टोटल आपका हो गया। कितने रुपए में खरीदा, बीस किलो जो चीनी है तीन सौ रुपये में यदि खरीदता है, पंद्रह रुपए की दर से वह खरीदता है तो यानी कि एक किलोग्राम, एक किलोग्राम चीनी का मूल्य यदि पंद्रह रुपया है तो कहता है कि बीस किलोग्राम चीनी का मूल्य आपका तीन सौ रुपया हो गया। इसके बाद कहता है क्या, जरा देखिएगा, कहता है कि अगली बार, यह फर्स्ट बार कह रहा है, दूसरी बार कह रहा है कि दूसरी बार यदि वह चीनी खरीदता है तो वह चीनी खरीदता है, यदि पंद्रह किलो चीनी खरीदता है किस रुपए, कितने रुपए के दाम से, बारह रुपए के दाम से, तो यह हो जाएगा कितना हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ को शून्य हासिल छः हुआ, बारह एकम बारह हुआ, बारह छः कितना हुआ? अठारह, एक सौ अस्सी रुपये। कितने रुपए में खरीदा? एक सौ अस्सी रुपये। पहली बार बीस किलो खरीदता है, कितने रुपए की दाम से? पंद्रह रुपए की दाम से खरीदता है बीस किलो, तो तीन सौ रुपये दाम हुआ टोटल। आपका यदि वह जो है कि पंद्रह पंद्रह किलो यदि खरीदता है बारह रुपए के दाम से, तो आपका टोटल कितना हो गया? अठारह सौ रुपया। ठीक है, इसके बाद कहता क्या है, कहता है कि यदि चीनी को चौदह रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, अब देखिएगा पहले बारह था ना, आ एक पंद्रह हो गया, तो अब कितना हो जाएगा? देखिए पाँच, यानी टोटल कितना केजी हो जाएगा? पैंतीस केजी जब खरीदा है, देखिए पैंतीस केजी जब खरीदा है तो टोटल दाम आपका कितना दिया है? जीरो हो गया, आठ हो गया, और कितना? चार। यानी कुल जो है यदि पैंतीस किलो वह खरीदता है तो चार सौ अस्सी रुपया देता है। पैंतीस किलो खरीदता है तो उसका सीपी यानी कि क्रय मूल्य कितना था? सीपी यह बन गया कितना का? चार सौ अस्सी रुपया सीपी हुआ। कितने का? पैंतीस केजी का। लेकिन वह कहता है कि यदि पैंतीस के यानी कि चीनी को चौदह रुपये प्रति किलोग्राम, अब जो पैंतीस किलो जो चीनी है यदि वह चौदह रुपये प्रति, चौदह रुपये क्या, चौदह रुपये प्रति केजी के भाव से बेचता है, तो अब उसका टोटल जो है क्रय मूल्य क्या होगा? यानी कि एसपी अब हो जाएगा, यानी कि उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एसपी यानी कि विक्रय मूल्य है ना एसपी, यानी कि देखिए जब 35 किलो चीनी को, यहाँ पर पहले समझिए, जब 35 किलो जो चीनी है वह खरीदा था चार सौ अस्सी रुपये में, 35 किलो चीनी कितने में? चार सौ अस्सी रुपये में खरीदा है। अब वह कह रहा है कि यदि वही 35 किलो चीनी को यदि हम चौदह रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से वह बेचता है तो उसका जो है कि विक्रय मूल्य कितना होगा? तो पैंतीस गुणे हो जाएगा कितना? चौदह हो जाएगा। तो चौदह पच्चीस सत्तर को शून्य हासिल सात हुआ, और चौदह तिया बयालीस, बयालीस सात कितना हो जाएगा? बयालीस सात उनचास, यानी कि चार सौ कितना हो जाएगा? नब्बे रुपया। चार सौ कितना हुआ? नब्बे रुपया होना। तो अब उसको लाभ कितने का हुआ जरा समझिए। अब देखिएगा चार सौ अस्सी रुपये में खरीदा पैंतीस, पैंतीस किलो जो है चीनी खरीदा था चार सौ अस्सी रुपये में, लेकिन पैंतीस किलो जो चीनी है बेच दिया अब कितने में? चार सौ नब्बे रुपया में। तो लाभ कितने का हुआ जरा देखिएगा, चार सौ नब्बे आ माइनस कितना? चार सौ अस्सी, आपका कितने रुपए का लाभ हुआ? दस रुपए का वह लाभ कमाता है। और दस पर रुपए के लाभ को कह रहा है कि कितना परसेंटेज का लाभ हुआ, हानि हुई, तो आपसे परसेंटेज पूछा है, तो लाभ या हानि यानी प्रतिशत लाभ हो जाएगा। जब कमा रहा है अधिक में यानी कि फायदा में बेच रहा है तो प्रतिशत लाभ, तब तो आपका कितना हो जाएगा, प्रतिशत यदि लाभ निकालते हैं तो आपका क्या होता है, लाभ होता है, आ गुणे आपका कितना होता है, सौ होता है, आ बाटा में आपका कितना होता है, क्रय मूल्य होता है, खरीदा था कितने में, चार सौ कितने में, जो है कि अस्सी रुपए में वो क्या किया था, खरीदा था। तो इससे ये क्या हुआ, कट गया ना। अब जरा कटाइएगा, दो पाँच दस, दो दूनी के चार, दो चौके कितना आठ, फिर दो पाँच दस, दो एकम दो और दो दूनी के कितना चार, नहीं दो एकम दो और दो दूनी के चार, और दो पच्चे कितना हुआ दस, ठीक है। अब यह हुआ पाँच पच्चे कितना हो गया, पच्चीस बटा में कितना बारह, अब बारह दूनी के चौबीस, यानी कि ये दो सही एक बटा में कितना बारह परसेंटेज के लाभ से वो क्या करता है, बेचता है। तो ये रहा दो सही एक बटा में बारह परसेंटेज, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ये आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट है। समझे हैं ना। इस टाइप का यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो हम इस तरह सॉल्व करेंगे। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है तीस कहा क्या रहा है। प्रश्न नंबर तीस कहता है, तो प्रश्न नंबर तीस वही प्रोसेस सेम है जिस तरह से हम लोग अभी जो है कि प्रश्न नंबर उनतीस को किए हैं। चलिए तो थोड़ा पढ़कर हम देखते हैं। एक दुकानदार ने 80 किलोग्राम चाय जो है कि 80 रुपये प्रति किलोग्राम, यानी कि 80 किलोग्राम पहली स्थिति में जो है कि जब 80 केजी जो है कि चाय यदि खरीदता है, ठीक है, 80 केजी जो चाय है पहली स्थिति में जो चाय है 80 केजी जब खरीदता है तो 80 केजी चाय जो है कितने रुपए प्रति दर के, 80 रुपए के, 80 रुपए प्रति किलोग्राम के दर से खरीदता है, तब तो यह कितना रुपए का खरीद लिया, अब यह हो जाएगा आठ ही आठ चौंसठ हो जाएगा, यानी कि छः सौ छः हजार चार सौ, छः हजार कितना हुआ चार सौ। यानी कि जब अस्सी रुपये, यानी कि अस्सी किलो जब वह चाय खरीदता है अस्सी रुपये जो है प्रति किलोग्राम की दर से, तो इसका इतना रुपया हुआ ना। अब देखिए, लेकिन दूसरी बार कहता है क्या, दूसरी बार जब कितना खरीदता है, जब दूसरी बार चाय खरीदता है एक सौ जो है कि बीस किलोग्राम, एक सौ बीस किलोग्राम खरीदता है तो उसका रेट कितना लगाया जाता है, सौ रुपया रेट लगाया जाता है। हाई रुपया है, देखिए ये क्या है, रुपया है। अब इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह हो जाएगा कितना, तीन गो इस पे क्या हो जाएगा, जीरो बढ़ जाएगा, यानी कितना हुआ बारह हजार रुपया। अब देखिएगा तब तो अब कुल आपका चाय कितना हुआ और कुल पैसा यानी कितना हुआ, कितना चाय खरीदा और कितना जो है कि उसका जो है क्रय मूल्य था, कितना रुपए में खरीदा, कितना चाय। अब देखिए यह जीरो हो जाएगा, आठ दो दस को शून्य हो जाएगा और दो एक क्या दो सौ, यानी कि जब दो सौ के जी खरीदता है चाय तो उसका जो सीपी था यानी कि क्रय मूल्य था, क्रय मूल्य कितना हुआ जीरो जीरो, ये चार हो जाएगा, छः दो आठ हो जाएगा और ये क्या एक, यानी कि एक हज़ार चौरासी सौ रुपया, यानी कि ऐसे कह सकते हैं कि अठारह हज़ार चार सौ रुपया इसका क्या हुआ, सीपी। अठारह हज़ार कितना हुआ, चार सौ रुपया सीपी हुआ। अब देखिए इतने में वह खरीदता है ना, लेकिन यह भी आपसे पूछा है कि यदि वह उसको प्रॉफिट यदि हम लोग करते हैं, प्रॉफिट कितने का यह वह लेता है, यदि प्रॉफिट जो है कमाता है पच्चीस परसेंटेज का, यदि पच्चीस परसेंटेज का उसको प्रॉफिट कमाना चाहिए, कितने परसेंटेज का, पच्चीस परसेंटेज का यदि प्रॉफिट उसको कमाना चाहिए, तो आखिर में जो है कि वह कितने रुपए में बेचेगा कि उसको जो है कि प्रॉफिट जो है पच्चीस परसेंटेज का होगा, यानी कि कितने रुपए प्रति किलोग्राम की वह बेचेगा। ठीक है, तो चलिए पहले देखते हैं कि 200 किलोग्राम को आखिर में कितने, यानी 25 परसेंटेज का यदि लाभ कमाता है तो 200 ग्राम, 200 किलोग्राम पे कितने रुपए में वह बेचता है, 200 किलोग्राम को कितने रुपए में क्या करता है, बेचता है। तो 200 केजी चाय का, चाय है ना, हाँ चाय का जो है कि हम लोग निकालेंगे एसपी, 200 किलोग्राम चाय का क्या निकालेंगे हम लोग, यदि एसपी निकालते हैं, यदि हम लोग विक्रय मूल्य निकालते हैं कितने रुपए में वह बेचा है, तो हम लोग का देखिए एसपी के लिए आपका क्रय मूल्य कितने रुपए में वह खरीदा है, अठारह हजार चार सौ रुपये में। ठीक है, कोष्टक में 100 प्लस हो जाता है परसेंटेज, कितने प्रतिशत का लाभ कमा रहा है, देखिए लाभ कमा रहा है पच्चीस परसेंटेज का, सौ में जुटेगा, यदि घट, यदि आपका हानि होती तो सौ में क्या होता, घटता, अब बाटा में कितना हो जाता है आपका सौ, हाई दूगो से दूगो क्या होगा, कट जाएगा ना, तो आई हो जाएगा कितना एक सौ चौरासी आ हो जाएगा गुणे कितना एक सौ पच्चीस। अब इनका मल्टीप्लाई हम लोग कर देंगे। अब देखिएगा मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, तेईस हजार होगा। इसका जो है कि मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। इसका मतलब अब देखिएगा यदि वह 200 किलोग्राम जो है कि चाय खरीदा था तब तो वह बेचा, बेचा है कितने में, तेईस हजार रुपये में। 200 किलोग्राम चाय को जो है कि तेईस हजार। अब देखिए यहाँ पर शुरू में आइए, जब 200 किलोग्राम चाय खरीदा था तो कितने रुपए में खरीदा था, अठारह सौ जो है अठारह हजार चार सौ रुपये में 200 किलोग्राम चाय खरीदा था। लेकिन वह बेचा 200 किलोग्राम चाय को अब बेचा कितने में, तेईस हजार में वह क्या किया, बेच दिया। ठीक है, 200 किलोग्राम का जो है कि यह विक्रय मूल्य है कितना है, तेईस हजार। तो यदि हम लोग एक किलोग्राम का निकालते हैं तो तेईस हजार, यानी कि एक के जी जो है चाय का यदि निकालते हैं तो तेईस हजार में डिवाइड करेंगे कितने से, 200 से, तो पता चलेगा कि जो है कि एक किलोग्राम चाय का जो है कि दाम कितना है। इससे ये कट गया, इससे ये क्या हुआ, कट गया, और इससे हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो, दो एकम दो हुआ और दो पाँच कितना दस, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया जो है कि प्रति किलोग्राम।
यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया कितने में बेचेगा? प्रति किलोग्राम, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम में वो क्या करेगा? बेचेगा। कब? जब उसे पच्चीस परसेंटेज का लाभ होता है तब, यानी कि उसे बेचना होगा, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम की दर से उसे क्या करना पड़ेगा? बेचना पड़ेगा। अब ये आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है? ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, एक सौ पंद्रह रुपया प्रति किलोग्राम। ठीक है, उम्मीद होगी कि आपको समझ में आया है। इस टाइप का यदि कोई भी क्वेश्चन हो तो इस तरह सोल्यूशन करेंगे। चलिए, तो प्रश्न नंबर जो है कि बत्तीस है, कोई दुकानदार माल खरीदने में बीस प्रतिशत और दो प्रतिशत और बेचने में दो प्रतिशत की बेईमानी करता है तो उसका प्रतिशत लाभ क्या होगा? तो मान लेते हैं कि यदि सौ रुपये की, सौ रुपये का यदि माल खरीदता है और दो परसेंटेज, यदि वह खरीदने में दो परसेंटेज बेईमानी करता है तो आपको वह बेचेगा कितने में? एक सौ दो रुपये में क्या करता? बेचता। एक सौ दो रुपये में क्या करता है? बेचता है। जब दो परसेंटेज की खरीदने में जो है बेईमानी करता है तब। लेकिन इसके बाद अभी इसका जो है कि सिलसिला जो है कि बंद नहीं हुआ। अब हम लोग निकालेंगे एक पर, यदि हम लोग निकालते हैं तो यह हो जाएगा एक सौ दो बटा में कितना? सौ। ठीक है, यदि वह एक रुपये में खरीदता तब तो वह बेचेगा कितने में? एक सौ दो बटा में कितना? सौ। लेकिन बेचने में भी वह जो है, खरीदने में भी दो परसेंट बेईमानी किया और बेचने में भी दो परसेंट बेईमानी किया, तो वह सौ का था तो अब कितने का हो जाएगा? एक सौ दो, यानी कि सौ का दो परसेंटेज एक सौ कितना हो जाएगा? दो। तो जब इतने रुपए में वह खरीदता खरीदता तो बेचेगा कितने रुपए में? तो एक सौ दो बटा में क्या? सौ और गुणे क्या? एक सौ दो इजिकल टू आपका कितना हो जाएगा? दोनों का क्या करेंगे? मल्टीप्लाई कराएंगे। अब यहाँ से मल्टीप्लाई ना करा करके हम लोग यदि कटा देते हैं तो यह कट करके हो जाएगा आपका टोटल मान कितना हो जाएगा? मल्टीप्लाई कराने के बाद कटाते हैं तो आपका हो जाएगा एक सौ चार दशमलव जीरो चार रुपए में वो क्या करेगा? बेचेगा। ठीक है, अब देखिएगा, खरीदा था सौ रुपया में, ठीक है, और बेचता है कितने में? एक सौ चार दशमलव जीरो चार, यानी कि एक सौ चार रुपया और चार पैसा में यदि वह बेचता है तो कहता है कि लाभ कितने का हुआ, और कहता है कि प्रतिशत लाभ बताइए, प्रतिशत क्या लाभ, तो हम लोग का हो जाएगा प्रतिशत लाभ यदि निकालते हैं, प्रतिशत लाभ यदि निकालते हैं तो आपका होना चाहिए लाभ, तो लाभ निकाले हैं तो निकालेंगे तो हो जाएगा एक सौ चार दशमलव जीरो चार और माइनस कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा, और गुणे कितना होता है? सौ, और बाटा में आपका क्या होता है? क्रय मूल्य होता है, क्रय मूल्य कितने का है? सौ का, तो भाई सौ से सौ क्या हुआ? कट गया ना। अब इसके बाद हम लोग कितना हो जाएगा वो देखिए, अब इसका यदि हम लोग घटाते हैं इसको तो यह हो जाएगा कितना, सौ में से एक सौ चार में से सौ घटेगा तो आपका हो जाएगा कितना, चार पॉइंट जीरो चार रुपये, यानी कि इतना परसेंटेज, इतना क्या परसेंटेज का उसे क्या होगा, लाभ होगा, यानी कि चार दशमलव जीरो चार परसेंटेज क्या होगा, लाभ, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। क्योंकि वह जो बेईमानी कर रहा है दो बार, एक बार तो खरीदने में भी दो परसेंटेज का बेईमानी कर रहा है, ठीक है, और वह जो है कि एक बार बेचने में भी दो परसेंटेज का बेईमानी कर रहा है। एक बार खरीदने में जब दो परसेंट का बेईमानी कर रहा है तब तो वह एक सौ दो रुपये में बेचेगा, और जब वह दो परसेंटेज का जो एक सौ दो हो गया, अब दो परसेंटेज का यदि बेचने में बेईमानी कर, बेईमानी करता है तो वह कितने में बेचेगा, एक सौ दो, और यह हो जाएगा कितना, यानी कि एक सौ चार दशमलव जीरो चार, यानी कि जो है कि रुपए में वो क्या करेगा, बेचेगा। और यहाँ से आपका प्रतिशत लाभ निकालेंगे तो यह जितने में वह बेचा है और जितना का जो है कि प्रारंभिक जो है कि जितना में खरीदा है उन दोनों घटा देंगे तो पता चल जाएगा कितने का जो, जो है कि लाभ कमा रहा है। तो ये घटा देंगे तो लाभ कमाएगा जितने का, और उसको जो है कि सौ और बटा में क्या सौ, जितने में वो क्या क्या है खरीदा है, बटा में आपका वही होता है जो आपका क्रय मूल्य होता है। तो घटाने के बाद कितना हुआ, चार दशमलव जीरो चार परसेंटेज, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि तैंतीस आपसे का क्या रहा है, जरा देखिए। तो प्रश्न नंबर तैंतीस है क्या, जरा देखिएगा ध्यान से पढ़िएगा। कहता है कि राम ने तीन सौ अंडे जो है कि तीन रुपया पच्चीस पैसे के दर से तीन अंडे की दर से, यानी कि तीन अंडों का जो दाम है तीन रुपया पच्चीस पैसा है और तीन सौ अंडा वह खरीदा है, ऐसे समझिए, ठीक है। और जब दो सौ अंडा खरीदता है तो वह उसका दाम जो बताता है चार अंडों का जो है कि छः रुपया और अस्सी पैसा दाम बताता है, खरीद कर मिला दिया। फिर उसने उसको जो है कि दस अंडे, अब वह बेचता है दस अंडे जो बेचता है अठारह रुपया बासठ रुपये की दर से यदि बेच दिया तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, आपको बताना है कि कितने परसेंटेज का लाभ हुआ। चलिए हम लोग सोल्यूशन पे आ जाते हैं भाई। कहता है देखिए तीन सौ अंडा खरीदता है ना, टोटल कितना खरीदता है तीन सौ, ठीक है। अब देखिए पहले क्या कह रहा है, कहता है कि तीन अंडे जो है कि तीन रुपया पच्चीस पैसा, तीन जो है अंडे जो खरीदता है, तीन अंडे की दर, ठीक है, यानी कि तीन अंडे जो है खरीदता है, ऐसे समझ लीजिए कि तीन रुपया पच्चीस पैसा में, ठीक है, समझिएगा, तीन अंडे जो है, तीन अंडे का जो दाम है, यानी तीन अंडे खरीदता है तीन रुपया पच्चीस पैसा में, तो तीन सौ अंडा यदि वह लेना चाहता है तो तीन सौ अंडा का कितना दाम हो जाएगा, तो तीन रुपया पच्चीस पैसा गुणे तीन सौ, अब बाटा में कितना तीन, और यह से कटा देंगे तो हो जाएगा सौ, और सौ से जब गुणा कर देंगे तो हो जाएगा तीन सौ कितना दोस्तों, पच्चीस रुपया कितने अंडों का जो है कि तीन सौ अंडों का जो है हो जाएगा तीन सौ कितना पच्चीस रुपया, ठीक है। इसके बाद आगे क्या कर रहा है वो देखिए, कहता है कि 200 अंडा, अब कितना अंडा ले रहा है भाई, 200 अंडा ले रहा है, तो उस समय कितने अंडों का कितना दाम है जरा देखिए। भाई पहली स्थिति में लिया था, अब दूसरी स्थिति में आ जाइए। कहता है कि 200 अंडे जो है कि चार अंडे का दाम, चार अंडे की जो दर है, यानी कि चार अंडों का जो मूल्य था कितना बताया वह, छः रुपया अस्सी पैसा, ठीक है। तो वह लिया है कितना, 200 अंडे लिया है ना, 200 अंडे की दर हो जाएगी कितना, छः दशमलव छः रुपया अस्सी पैसा, यानी छः रुपया अस्सी पैसा आ गुणे कितना 200, आ बाटा में कितना हो जाएगा चार, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ से हम लोग कटा देंगे तो यह हो जाएगा चार पच्चे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। आ इसका यदि मल्टीप्लाई करा देते हैं तो दो जीरो तो पहले बढ़ जाएगा, दोनों में है, तो आठ पच्चे चालीस को शून्य हासिल कितना हुआ, चार हुआ, और देखिए पाँच आठ चालीस हो गया, शून्य हासिल चार हुआ, और पाँच छः के तीस चार कितना हुआ, चौंतीस, और पॉइंट कितने अंक पे, दो अंक पे, एक दो, यानी कि तीन सौ कितना हुआ, चालीस रुपया। कितने रुपए में खरीदेगा वो, तीन सौ चालीस रुपये, ठीक है। तो अब देखिएगा कुल अंडे कितना था, देखने में समय लगेगा। कुल अंडा जो था आपका 300 और 200 कितना हुआ, 500 रुपया, सॉरी 500 अंडे ना, यानी कि कुल अंडे जो है कि 500 थे, ठीक है। तो उनका जो सीपी था यानी क्रय मूल्य था, खरीदा गया कितने रुपए में, ये हो जाएगा 5 और यह हो जाएगा चार दो छः हो जाएगा, और तीन तीन क्या हो जाएगा छः। अब देखिए जब 500 अंडे खरीदता है तो टोटल उसे मूल्य आपको आ, टोटल जो है कि वह मूल्य कितना दिया, 600 जो है कि पैंसठ रुपया उसको क्या किया है, दिया है। लेकिन इसके बाद क्या कह रहा है, अब इतने में तो वो खरीद कर ला दिया, लेकिन कहता है कि यदि वो बेचता है चार अंडे जो है, ठीक है, चार अंडे की दर, तो यदि चार अंडे जो है वह बेचता है अठारह रुपया जो है, अठारह रुपया और बासठ पैसे में, चार अंडे नहीं दस अंडे, कितना अंडा है, दस अंडे जो है, दस अंडे की दर यानी कि वह बेचता है कितने में, अठारह रुपया और कितने रुपए में, अठारह रुपया और बासठ पैसे में वो क्या करता है, बेचता है। तो यानी कि दस डंडे का जो है, डंडा नहीं अंडा है, दस अंडे का जो है कि दर, यानी कि दस अंडे की जो दर है एक सौ अठारह रुपया और कितना बासठ पैसे में वो क्या करता है, बेचता है। तो इसीलिए जो है यदि वह 500 जो है अंडा लेता है, ठीक है, तो 500 अंडे की दर अब कितने रुपए में वह बेचेगा, तो अठारह दशमलव बासठ यानी अठारह दशमलव छः दो गुणे कितना हो जाएगा, 500 और बाटा में कितना दस। तो इससे ये क्या हुआ, कट गया। इसके बाद हम मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये एक जीरो बढ़ जाएगा, पाँच दूनी के दस को शून्य हासिल एक हुआ, और पाँच छः के तीस और इकतीस को एक हासिल तीन हुआ, ठीक है, पाँच आठ चालीस, चालीस तीन कितना हुआ, तिरालीस को तीन हासिल कितना हुआ, चार हुआ, और पाँच कम पाँच, पाँच चार कितना हुआ, नौ, और पॉइंट दो अंक पे यानी कि नौ सौ कितना, इकतीस रुपए में वो क्या करेगा, बेचेगा। यानी कि यह जो है उसका एसपी था, सेलिंग प्राइस आपका कितना हो गया, नौ सौ जो है कि इकतीस रुपए में वह जो है कि बेच दिया है, और खरीदा था कितने में, छः सौ पैंसठ रुपए में। समझे हैं, क्लियर हो गया होगा, उम्मीद होगी। यानी कि वह खरीदा था छः सौ पैंसठ रुपया में और बेच दिया पाँच सौ अंडे कितना, नौ सौ इकतीस रुपया में। तो कहता है क्या, जरा आगे देखिए, कहता है कितने प्रतिशत का लाभ हुआ, तो परसेंटेज लाभ पूछ रहा है ना। चलिए प्रतिशत लाभ निकालेंगे तो आपका प्रतिशत लाभ क्या होता है वो देखिए। तो यहाँ से प्रतिशत यदि हम लोग लाभ निकालते हैं तो प्रतिशत लाभ बराबर क्या हो जाएगा वो देखिए, प्रतिशत लाभ बराबर हो जाएगा लाभ, कितने रुपए का लाभ हुआ है देखिएगा, इन दोनों को घटाएंगे तो आपका हो जाएगा नौ सौ इकतीस माइनस जो है छः सौ पैंसठ गुणे सौ, और बाटा में आपका क्रय मूल्य होता है जितने में वो खरीदा है तो छः सौ कितना है, पैंसठ। ठीक है, इसके बाद घटा दीजिए, ये घटेगा तो ग्यारह में से पाँच घटेगा तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, बारह में से छः हो जाएगा, यहाँ पर बच गया कितना, आठ में से छः घटेगा क्या, दो, गुणे कितना हो जाएगा सौ, और बाटा में कितना हो जाएगा छः सौ पैंसठ। अब यहाँ से हम लोग इसको यदि डिवाइड करते हैं, इन दोनों को यदि डिवाइड करते हैं मल्टीप्लाई करा करके, तो आपका हो जाएगा कितना, चालीस परसेंटेज। कितना हो जाएगा, चालीस परसेंटेज। यानी कि इसका यदि हम लोग मल्टीप्लाई यदि हम लोग यहाँ से करा देते हैं, मल्टीप्लाई इसके कराएंगे तो यह हो जाएगा दो छः छः डबल जीरो बटा में क्या, छः सौ पैंसठ, और ये इसको यदि कटाते हैं तो हम लोग का हो जाएगा क्या, चालीस परसेंटेज। कितना परसेंटेज, चालीस परसेंटेज का वह क्या करता है, लाभ कमाता है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। कितना, चालीस परसेंटेज वह लाभ से क्या करता है, कमाता है। क्लियर है। पहले आपका जो दिया है वही हम लोग फाइंड किए हैं। आखिर में जो है कि कितना, यानी कितने अंडों का दाम कितना हो रहा है, कितने यानी कि जो टोटल जो है पाँच सौ अंडा है तो वह कितने में खरीदा है, और जो पाँच सौ अंडा है कितने में खरीदा है, छः सौ जो है कि पैंसठ रुपये में। तो जब वह दस रुपये प्रति अंडे का जो दाम है, आ, दस रुपये अंडे का दाम यदि अठारह रुपया और बासठ पैसा यदि लेता है, तो यदि हम लोग पाँच सौ अंडे का निकालेंगे तो मल्टीप्लाई करा देंगे तो इतना हो जाएगा। ये जो आपका सीपी हो गया, एसपी हो गया ना, यानी सेलिंग प्राइस हो गया, यानी इतने में खरीदा था इतने में बेच दिया, तो लाभ निकालना है तो लाभ का फार्मूला होता है, लाभ बराबर होता है आपका विक्रय मूल्य यानी कि एसपी माइनस क्या सीपी गुणे सौ बटा में क्या एसपी, यानी कि सीपी होता है क्रय मूल्य। ठीक है, वो फार्मूला पे हम लोग सिर्फ रखे हैं। चलिए आपका देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपसे पूछा है क्या, जरा वो देखिए।
चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि चौंतीस, जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है। और जाते जाते वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, ऐसे नहीं कि वीडियो अच्छा ना लगे तभी लाइक करें, वीडियो अच्छा लगेगा तभी लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चौंतीस, कहता है कि एक आदमी ने कुछ नींबू प्रति रुपए बारह यानी एक रुपए में बारह नींबू खरीदता है, दूसरे दूसरे प्रकार के उतने ही नींबू प्रति रुपए आठ नींबू यानी कि एक रुपए में आठ नींबू खरीदता है उसी प्रकार का, तो दोनों प्रकार के नींबू एक नींबू एक में मिलाकर उसने उस उनको एक रुपए में दस नींबू यदि दर से बेचता है, यानी कि दस रुपए में, यानी कि दस नींबू को यदि एक रुपए में बेचता है तो कहता है कि उसने कितने प्रतिशत की हानि हुई। आपको बताना है कितने प्रतिशत की हानि हुई है। चलिए हम लोग निकालते हैं। मान लेते हैं कि माना एक व्यक्ति जो है, माना एक व्यक्ति 120 नींबू खरीदा, ठीक है। मान लेते हैं कि एक व्यक्ति जो है कितना नींबू खरीदता है, 120 नींबू खरीदता है, ठीक है। अब देखिए कैसे निकाले हैं, आपका जो जो मान दिया गया है 12, 8 और क्या 10, इन तीनों का हम लोग एलसीएम निकालेंगे तो आपको मिलेगा क्या 120। तो वही आपका होगा क्या नींबुओं की संख्या आपकी होगी कि मान लेते हैं कि एक व्यक्ति जो है 120 नींबू खरीदा। तो अब देखिएगा कहता है क्या आगे 120 तो खरीद लिया, अब कह रहा है कि 12 नींबू एक रुपए में, देखिए 12 जो है नींबू एक रुपए में खरीदा, ठीक है, 12 नींबू कितने रुपए में खरीदा, एक रुपए में खरीदा। तो वह यदि हम लोग निकालते हैं कि 120 नींबू कितने रुपए में खरीदा, तो 120 नींबू का निकालने के लिए हो जाएगा एक बटा में क्या 12 और गुणे कितना 120, यानी कि 12 एकम 12 यानी कि 10 हो जाएगा, is equal to कितना 10। समझ में आया? अब इतना तो क्लियर हुआ ना। अब चलिए आगे देखते हैं क्या कह रहा है। कहता है कि दूसरे प्रकार के उतने ही नींबू यदि आठ रुपए में, अब देखिए अब ये तो पहली शर्त थी, दूसरी बार ये कह रहा है कि यदि आठ नींबू जो है एक रुपए में खरीदता है, अब अब आठ नींबू कितने रुपए में, एक रुपए में खरीदता है, तो 120 नींबू कितने रुपए में खरीदेगा, एक बटा में आठ और गुणे कितना 120, ठीक है। इतना समझ में आया? अब देखिए कटा देंगे तो यह हो जाएगा आठ कम आठ हो जाएगा, अब चार बच गया, आठ चार बारह होता है, चालीस हो जाएगा, और आठ बचे क्या चालीस।
ठीक है, तब उस समय कितने रुपए खरीदेगा? पंद्रह रुपए का, यानी कि 120 नींबू जो है वही खरीदेगा कितने रुपए का? पंद्रह रुपए का, दूसरी शर्त अनुसार। लेकिन ये कहता क्या है वो जरा देखिए। अब देखिएगा तब तो ये कितना हो जाएगा, अब 120 120 आपका हो जाएगा क्या, 240। अब 240 जो नींबू है, 240 नींबू को खरीदने में खरीदता है कितने रुपए में? 25 रुपए में। अब समझिएगा, हाई सीपी है, इसका क्रय मूल्य है, यानी कि 240 नींबू जो है यदि खरीदता है दो सौ, दो सौ जो है, 240 नींबू जो है खरीदता है कितने रुपए में? 25 रुपए में। समझिएगा, 240 रुप-, जो 240 नींबू है कितने रुपए में खरीदता है? यदि 25 रुपए में टोटल खरीदता है तो इसके बाद कहता है क्या, कहता है कि यदि बेचता है क्या, कहता है कि यदि तीसरी बार, यानी कि वह बेचता है, अब क्या करता है, बेचता है, यानी कि जो 10 नींबू है, कितना नींबू, यदि 10 नींबू जो है वह एक रुपए में बेचता है, ठीक है, 10 नींबू कितने रुपए में बेचता है, यदि वह एक रुपए में बेचता है, देखिएगा 10 नींबू यदि वह एक रुपए में बेचता है तो टोटल नींबू कितना खरीदा था, तो 240 नींबू कितने रुपए में बेचेगा वो जरा देखिए। अब बेचेगा यह एक बटा में कितना, 10 गुणे दो सौ चालीस, यानी कि यह कट गया, आपका कितने रुपए का हो गया, चौबीस रुपया में बेचेगा। कितने रुपए में तो बेचेगा दोस्तों, चौबीस रुपए में, यानी कि 240 नींबू जो खरीदा था वह पच्चीस रुपया में खरीदा था, तो वह बेचा है कितना, 240 नींबू, यानी कितने रुपए में बेचा है, चौबीस रुपए में बेचा है। तो कितने प्रतिशत की लाभ या हानि हुई है, सॉरी कितने रुपए का लाभ या हानि, एक रुपए के हानि पर वह क्या किया है, बेचा है। तो अब इसके बाद प्रतिशत यदि हम लोग निकालते हैं, क्या निकालते हैं, प्रतिशत। तो आते हैं यहाँ पर प्रतिशत फाइंड कर लेते हैं। प्रतिशत पूछता है कि प्रतिशत जो है हानि कितनी है, तो प्रतिशत हानि निकालेंगे दोस्तों तो क्या क्या चाहिए देखिए। प्रतिशत हानि के लिए आपका चाहिए कि, कि जो है कि हानि कितने रुपए की हुई है, तो 25 में से 24 घटाएँगे तो एक रुपए की हानि हुई है, गुणे 100 हुआ है। अब बाटा में क्रय मूल्य जितने रुपए में वो क्या किया है, खरीदा है, तो खरीदा है कितने रुपए में, आपका टोटल खरीदा है कितने रुपए में, 25 रुपए में, तो 25 चौको 100, यानी कि कितना परसेंटेज दोस्तों आपका 4% की जो है कि हानि से वह क्या किया है, बेचा है। तो आपका यह ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। चार परसेंटेज की हानि से क्या कर दिया है, बेच दिया है। तो उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आ गया है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहेगा। अब हम आपको लेकर चलेंगे प्रश्न जो है कि अध्याय 12 जो है कि अगले दिन जो है कि स्टार्ट किया जाएगा, जो कि आपका अध्याय 12 है क्या जरा समझिएगा।
अध्याय बारह है आपका साधारण तथा चक्रवृद्धि ब्याज आपका चलेगा अध्याय बारह। तो इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहेगा। अगले दिन हम लोग शुरू करेंगे चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज आपका क्या होता है वही हम लोग देखेंगे, मूलधन क्या होता है, सब कुछ इसमें डिटेल से हम लोग देखेंगे और सब कुछ समझते भी चलेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.